आप देख रहे हैं तेज खबर चौबीस और वक्त खबरों का। रीवा में एक मस्जिद की संपत्ति में मालिकाना हक को लेकर एक ही समुदाय के दो पक्ष आमने सामने है। दोनों पक्षों का विवाद स्थानीय प्रशासन के बाद अब हाईकोर्ट पहुंचा है, जहां से हाईकोर्ट ने मस्जिद की संपत्ति पर मालिकाना हक जताने वाले हाजी मन्नान के परिजनों को बड़ी राहत दी है। हाईकोर्ट ने हाजी मन्नान के परिजनों के हक में रोक लगाते हुए मध्य प्रदेश वक्फ बोर्ड की विवादित कमेटी नजूल अधिकारी एवं तहसीलदार हुजूर को नोटिस जारी कर दिया है। बताया गया कि मन्नान मस्जिद को तकरीबन एक सौ पच्चीस वर्ष पहले हाजी मन्नान के द्वारा बनवाया गया था। इस मस्जिद में स्थानीय लोग भी नमाज पढ़ते थे, जबकि मस्जिद की संपत्ति पर हाजी मन्नान के परिवार का ही आधिपत्य था। अभी हाल ही में वक्फ बोर्ड भोपाल से एक कमेटी का गठन कराया गया, जिसके बाद मस्जिद में विवाद की स्थिति निर्मित हो गई। दरअसल इस पूरे मामले की जानकारी आज आयोजित हुई प्रेस वार्ता के दौरान हाजी मन्नान के नाती अनवारुल हक ने दी है। उन्होंने बताया कि स्थानीय असामाजिक तत्वों के द्वारा मस्जिद में उनकी संपत्ति पर कब्जा करने की साजिश रची जा रही है, जिसके लिए कूटरचित तरीके से मस्जिद को वक्फ की संपत्ति बताकर कमेटी गठित कर ली गई और मस्जिद की संपत्ति को हड़पने की कोशिश की जा रही है। तो आइए सुनते हैं क्या कहते हैं अनवारुल हक।
ये लोग कमेटी बनवा के ले आए थे भोपाल वक्फ बोर्ड से फैजुल्ला बख्श के नाम से, जिसको हाजी अब्दुल मन्नान साहब ने और उनके पूर्वजों ने, वो इस शहर के काफ़ी प्रतिष्ठित नागरिकों में से थे, उन्होंने तीन मस्जिदें तामीर करवाई थी, एक मनगवा बस्ती में, एक गुड़ मौजे में और दूसरा अपने घर में ही तामीर करवाई, जिसको गलतफहमी से कुछ लोगों ने वक्फ बोर्ड में रजिस्ट्रेशन के नाम को लेकर इस मस्जिद में ज़बरदस्ती कब्जा करने की कोशिश की है और हमारी प्राइवेट संपत्ति को वक्फ बता के इसमें कब्जा करने की कोशिश की, जिसको हमने माननीय न्यायालय में अपना आवेदन प्रस्तुत किया और उन्होंने हमारे तथ्यों को समझा, देखा, जाना, उसके बाद यथास्थिति का आदेश दे दिए और सारे लोगों को नोटिस जारी कर दी है कि आप अपना आके पक्ष रखें और बताएं। हमें अपने हिंदुस्तान के कानून और न्याय के ऊपर पूरा भरोसा है कि आगे भी वो हमें न्याय दिलाएंगे।
कितनी पुरानी मस्जिद है, कैसे आप?
ये करीबन एक सौ पच्चीस साल पुरानी मस्जिद है और हमेशा अलल औलाद ही इस मस्जिद के मुतवल्ली होते चले आए,
इसके पहले भी क्या कभी इसकी कमेटी गठित हुई है क्या?
कभी भी नहीं गठित हुई इसकी कमेटी।
ये क्यों कैसे हो गई भोपाल में अचानक की फिर
अब ये कमिश्नर सर्वे के हिसाब से इन्होंने मस्जिद को चढ़ाया, हमको कोई सूचना नहीं दी गई और उसके आधार पर इन्होंने सन नवासी में इन्होंने अपने गजट में चढ़ा लिया वक्फ बोर्ड भोपाल ने, और उसके बाद इन्होंने चालीस साल के बाद अब ये रजिस्ट्रेशन करके वहाँ से भेज दिया गया कमेटी बना के,
चढ़ा लिया या साजिश वश चढ़वाया गया?
साजिश बस चढ़वाया गया इसको।
इसमें कौन लोग शामिल हो सकते हैं?
इसमें हमारे मोहल्ले के कुछ असामाजिक तत्व हैं जो लोग मतलब इस प्राइवेट संपत्ति को जालसाजी करके हथियाना चाहते हैं और बराबर दबाव बनाया जा रहा है कि इसको हम छुड़ा लेंगे, ये वक्फ की संपत्ति है, आपके पूर्वजों की नहीं है, ऐसा वो कहते हैं।
इसके दस्तावेज भी आपने प्रस्तुत किए थे जो आपने
जी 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 हमने इसके सारे दस्तावेज न्यायालय में प्रस्तुत किए हैं। सन उन्नीस सौ पचहत्तर में हाजी अब्दुल मन्नान साहब ने एक वसीयत की थी इस मस्जिद की, जिसमें मुतवल्ली हाजी अनवारुल हक साहब को बनाया गया था और तब से वो मुतवल्ली बराबर रहे आए। हाजी अनवारुल हक साहब का इंतकाल हो गया, उससे पहले दो हज़ार सोलह में उन्होंने एक वसीयत की जिसमें मुतवल्ली हमें बनाया गया। तब से हम इसकी देख रेख व्यवस्था संभाल रहे हैं। इसके पहले हमारे पूर्वज संभालते ही चले आए।
अभी स्थानीय प्रशासन से आप लोगों ने शायद आवेदन भी दिया था इस मामले को लेके, क्या यहाँ से क्या स्थानीय प्रशासन से क्या जवाब मिला?
उच्च न्यायालय बोला।
स्थानीय प्रशासन से एस डी एम साहब ने हमको यथास्थिति का आदेश दिया। फिर उसके बाद उनतीस दिसंबर को इन्होंने उनतीस नवंबर को इन्होंने एक और आदेश पारित कर दिया कि इनको कब्जा दिलाया जाए।
हम्म।
फिर मैंने माननीय उच्च न्यायालय के शरण में गया और वहाँ पे आवेदन प्रस्तुत किया, सारे कागजात दिखाए उनको, तो माननीय न्यायालय ने सारे तथ्यों को देखते हुए वहाँ से उनको हमको यथास्थिति का आदेश पारित कर दिया और सारे लोगों को नोटिस जारी कर दी।
अभी आप क्या चाहते हैं?
अभी हम ये चाहते हैं कि जो का, कानून व्यवस्था जो हमारे हिंदुस्तान की रही है और जो न्याय न्याय हमारे हिंदुस्तान में रहा है, तो आगे भी हमको न्याय मिलना चाहिए, क्योंकि ये हमारी प्राइवेट संपत्ति है।
अब तो आपको स्टे मिल गया है।
हमें स्टे मिल गया है, अब आगे जो भी न्याय न्यायालय से कार्रवाई होगी वो हमें मंजूर है।
कुछ दस्तावेज हैं, दिखलाएंगे।
इसके दस्तावेज।